दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हैं लोगमत न्यूज मैं हूँ आदित पिदुवेदी दोजार उन्नीस के लोगसवा चुनाओं नस्दीक आ रहे हैं राश्ट्री स्वयम सेवक संग एक बार फिर से राम मुद्दे के साथ फिर से हाजिर हो गया है कल एक कारिकरम में महाराष्ट में RSS के प्रमुख मोहन भागवत ने राम मंदिर पर बयान दिया है उन्होंने कहा है कि राम मंदिर को मुस्लिमों ने नहीं बलकि विदेशी आकरणताओं ने तोड़ा है उन्होंने एक बार फिर से हिंदूओं की एक्ता की बात कही है उन्होंने कहा है कि मामला सुप्रीम कोर्ट में है और इसका जब तक कोई समर्धान नहीं आ जा जा तक हमको इंतजार करना चाहिए मोहन भागवत के इसी बयान पर हमारे साथ बात करने के लिए रंगनाथ जी है इससे हम बात करें उसके पहले अदेश में जो चल रहा है उसका एक reference देना चाहते हैं देश में इस वक्त कटुगा गएंगरेप का मामला उन्नाओ गेंगरेप का मामला शूरत में 11 साल की मासूम बच्ची मिली है इस तरहे के धेर सारे मुद्दे उसके अलावा कमिनल दंगे जो हो रहे हैं उसमें कई DJP नेताओं के नाम सामने आ रहे हैं इस तरहे के धेर सारे मुद्दों के बीच में अगर RSS ने और मोहन भागवत ने कोई मुद्दा चुना है तो वो है राम मंदिर का मुद्दा तो मैं इसी पे सबसे पहला सवाल आपसे ही सर करना चाहता हूँ कि उन्होंने हिंदू एक्ता की बात कही है कि हिंदूों की बर्फिर से एकजुट होना चाहिए तो किस चीज के लिए एकजुट होना केंद्र में उनकी सरकार है 22 राजियों में बारती जन्ता पार्टी की सरकार आ गई है अभी एकजुट करके उनको क्या हिच्सादना है पहले मुझे समझ में नहीं आदा कि हिंदू एकजुट कब नहीं है एकजुट तो बिखरे हुए लोग होते हैं राष्ट में कहां बिखराव है और कौन सी ऐसी चीज है जिससे पता चलता है कि हिंदू बिखरे हुए है अगर इस बात से लगता है कि हिंदू बिखरे हुए है कि BJP को पिछले चुनाव में केवल 31 प्रसत लोगों ने ओट दिया और जब तक उसको 80 प्रसत लोग ओट नहीं दे देंगे कि तब तक मोहन भागवत जी नहीं मानेंगे कि देश के हिंदू एकजूट हो चुके है और जैसा कि आपने कहा कि 22 राज्यों और केंडर में आपकी सरकार आ गई है फिर भू हिंदू एकजूट नहीं तो लेकिन हिंदू को एकजूट होके करना क्या है और कौन सी ऐसा पैरामीटर है जहां पे वो काम करने के बादे साबित हो जाएगा कि हिंदू एकजूट है तो मुझे लगता यही एक गलत बयानी है मिथ्य बयान है और इसकी मंसा पुलराइजेशन है कि अधिक सेधिक हिंदू ओटों का ध्रूई करन लेकिन जिस देश में 80% आबादी को हिंदू माना जाता है या हिंदू बहूल देश है उसमें बहु संख्यक को इकठा होना है य पिर सुप्रीम कोड के फैसले को बदल देंगे हिंदू एक जूठो की क्या कहना है यह दी चिंता जाने कि जिस तरह से उन्होंने पूरा बयान दिया है तो जाहिर है कि वो अपने आपको कही ने कहीं संदेश देना चाहते है कि कोड के फैसले के समनांतर हमारा विचार इसरी बात है कि मोहन भागवत आधिकारिक रूप से कहना मुश्किल है लेकिन ये एक बुद्धी जीवियों के बीच में बहस हो सकती इस बात पे कि सबसे ताकतवर देश के शक्स वो हैं या नहीं सवक्त हमारे जैसे लोग का मानना है कि हाँ हैं जैसे सोनिया गांधी के श सबसे पाउरफूल है अभी जैसे एक प्रमुक अंग्रेजी अखबार ने देश के सबसे सो ताकतवर लोगों के एक लिस्ट निकाली तो उसमें नमबर एक प्राइम मिनिस्टर नरेन मोदी को दिया नमबर दो बीजेपी प्रेसिडेंट अमिश्रा को दिया नमबर तीन ची सबसे बड़ी पार्टी सत्ताधारी पार्टी का अध्यक्ष है तीसरा सुप्रीम कोड का जज़ है पांचवी जो है वो कॉंग्रेस के अध्यक्ष है ऐसे ही है लिए उनके बीच में एक मोहन भागवत है जो एक तरीके से एक ऐसे संगठन के जिसका कोई समय धानिक आधार नहीं है वो एक मोटा मोटी एक NGO जैसा संगठन है और उस संगठन का अध्यक्ष जो है वो इतना पारफूल है और हम जैसे लोग को लगता है कि निवह वो देश के सबसे पारफूल वियक्ति हैं कि उनकी बात को शायद प्रदान मंतरी नरेंद मोदी आधिकारी गूरूप स लोट को पहले उसको कहा जाता था कि ब्रामट बनियां पार्टी है फिर उसमें ठाकूर और लाला और दूसरे इस तरह का जो समण तबका है चुकि उसके अंदर एक आरक्षन को लेके ग्रंथी है उसको लगता है कि हां आरक्षन होना उसके अन्या है और बीजेपी ने उसक कैसे बयान दे दिया कुछ लोग मानते हैं कि जानबूच के बयान दे दिया तो जानबूच के दिया लापरवाही से दिया लेकिन वह पासस अगर दिया गया होगा तो हो सकता समयनों को यकीन दिलाने के लिए कि हम अभी वही बीजेपी हैं जो आरक्षन के खिलाफ है और अ मुहन भागवत की तागत की अभी बात की उन्होंने तो मैं बता दूं कि मुहन भागवत जब 2009 में संगिकी उन्होंने कमान समभाली थी तो उस वक्त जो शाखाये लगती थी राश्टी स्वयम सेवक संग की वो देशवर में 40,000 थी लेकिन 2017 क्याज़े बताते हैं कि ये बड़ा कैडर है जो उनके पीछे काम करता है शायद ये भी वज़ा हो यही वज़ा ही ही है एक तरह से उनकी ताकत के पीछे हम फिर से एक बार मोहन भागवत के कल के बयान पर वापस आते हैं उन्होंने कहा कि पहली बार इस तरह के एक और बयान लिया कि जो मंदिर वोगी देशी आकरंताओं ने तोड़ा इसके पीछे का क्या कारंता होगा? मंत्री का बयान आ गया है और उसके नीचे लिखा कि बयान अभी आएगा तो बता देंगे आपको क्या आया है? तब जागे प्रधान मंत्री में एक बहुत ही आपचारिक किस्म का बयान दिया और लेकिन उसका जो परिणाम निकला व्यवारिक परिणाम निकला कि जम्मू क को छोड़के और उन्नाओ के भी केस में पीडिता की तो हत्या नहीं हुई लेकिन पीडिता की पिता की हत्या हो गई और पीडिता के पिता को अभियुक्तों मुख्य अभियुक्त के भाई जो खोद अभियुक्त है उसके उपर मारने पीटने का आरोप है और आपको कोई मा पद पे हैं जब आप जितने आपका पद बढ़ता जाता है आपके जिम्मेदारी बढ़ती जाती है आप किसी भी संस्था में या किसी भी देश में तो अगर कोई ऐसी चीज हो रही है जो पूरे देश के जन्मानस को बड़े व्यापक जन्मानस को और घटना है जैसे खास त संत्तंतर के बुनियादी सवाल है कि क्या आब हम इसी सिती में आ गया हैं कि जहां पर पिड़ित पख्ष दो समुदाएं के हैं तो उन दोनों समुदाएं पर हम वकील जज और वकील और इस्पेक्टर हमको तीसरे पख्ष का रखना होगा तो इस बुनियादी ने देश का जो चौथा सबसे ताकतवार आदमी माना जा रहा है, जो देश के एक सबसे बड़े गैर सरकारी संगठनों में से एक संगठन का जो प्रमोख है, और हम जैसे लोग जो मान रहे हैं कि सरकार के उसका प्रभाव बहुत जादा है, वो आदमी उस चीजों के बजाए अभी वो मंदिर और मस्जित का और चुकि करनाटक में चुना होने वाले हैं, तो मूलता वो कम्मूनेल लाइन पर ही ले जा रहे हैं, अगर उनके बयान को हम साफ तोर पे कहें, तो कम्मूनल पुलराजिशन का ही बयान है, सामप्रदाइक, वो असी प्रसद हिंदूओं को लग जूट करना चाहते हैं, और कहीं की भी सामप्रदाइक राज्ती, खास तोर पे जो फासिवादी किस्म के राजनिती होती है, उसका अब एक पैटरन है, को एक काल्पनिक शत्रू तयार करता है, किसी एक कम्मूनिटी को, किसी एक समधाय को, इसी तरह हिटलर ने अपने जर्मनी में जब हिटलर का उत्थान हुआ, तो उसने सभी बुराईयों की जड़, यहुदियों को बताया, कि सभी बुराईयों की जड़ यहुदी हैं, यहुदी नहोते तो यहुदी नहोते तो वो नहोता, यहुदी तुमसे सूद लेते हैं, यहुदी ऐसे हैं, यहुद हिंदू प्रधान मंत्री होते रहे हैं और हिंदू आप देखेंगे तो 29 से स्टेट में मैक्सिमम स्टेट में हिंदू प्रधान मंत्री केंदर में हा और मुख्य मंत्री जो है स्टेट में हैं केंदर शासित प्रदेशों में है तो मुसल्मान इतने जादे प्रभावी लोगतांतिक देश में नहीं हो सकते, क्योंकि उनका संख्या बलकम है, ठीक हो कही 100 सीट, 50 सीट, 10 सीट, बिधायक MP को प्रभावित कर लें, तो कोई भी समुदाय कर रहा है, मुसल्मान इस देश में एक जाती की तरह काम करते हैं, जैस उस तरह का जो विद्वेस और जिस तरह की बातें कर रहे हैं, उस तरह का खत्रा मुसल्मानों से 80% लोग को खत्रा है, और मारे वो जा रहे हैं, समस्या है, तो उसमें ये जाहिर है, कि चुनाव आने वाले 2019 का चुना बहुत करीब है, अच्छा उन्होंने एक और बयान में आलोचकूग की भाषा में बात कहें, तो जुमले बाजी है, तो जो जाती में कोई भी ऐसा पार्टी एक बता दीजिए, जो कहते हूं कि हम जाती की राजनिती करते हैं, लोग सवा चुनाव से पहले मुझे राजनास सिंग का बयान में याद है, कि उन्होंने एक अंगरे भारती जन्ता पार्टी जिसकी छवी दूसरी है, उसके समर्थर भी यह बात नहीं बोले हैं, कि हमारी पार्टी जाती भी रोधी, क्योंकि उसमें कहीं न कहीं, दूसरी जाती के दमन का एक अंतर नहीं विचार है, कि नहीं हमारी सत्ता आगे, समणों की सत्ता आगे, तो य पूरी बारत की जो चुनावी राजनीती है वो जातियों के लामदी पर ही ठीकी है और यह नहीं कि यह कर रहे हैं जाति की राजनीती हर कोई कर रहा है चाहें Congress हो चाहें Congress आझ भी Brahmad को बनाने के बाद होरी कि U.P में President Brahmad बनेगा या Rajul Ghandi कह देते कि मैं Brahmad हूं या BJP कह देते कि यह मुसलमान है तो मूलता BJP उसको सांपरदाइक्ता के सतर पर ले आती है उस मामले में BJP कई अलग भूमिका है चरितर है हालेकिन जाती के इस तरफे तो कोई एक पार्टी ये कह दे ना कि हम जाती भी रोधी हैं तो यह जूट है जुमले बादी है क्योंकि आप आधिकारिक रूप से नहीं कह सकते हैं कि हम जाती बादी पार्टी है कल के बयान के संदर में एक आगरे सवाल में आप से ये है कि वो जो राम मंदिर का मुद्धा फिर से लेकर आए हैं तो इस बार जो हिंदू बोटर है हिंदू बहुल है जिसने भरोसा किया था कि 2014 में अगर हम इनको पूर्ण बहुमत देंगे तो हो सकता है कि राम मंदिर बन जाए फिर से इनकी बातों में आएगा मुझे तो इसमें भी संदर है कि शायद जितने भी धार्मी किस्म के हिंदू होंगे और अध्या ठीक है अगर जो लोग आलोचक है उनकी कि मंदिर वहीं था ये साबित करना बड़ा मुश्किल है माल लेते हम फिलाल की हमंदिर उसी मस्जिद वारी जगह पर ही राम का जन्म हुआ था ये कहना भी एकदम जैसे उनके लिए नामुमकिन है तो ये कहना भी नामुमकिन है कि ठीक है यहीं नहीं हुआ था लेकिन इतना तय है कि हमारे जो हमारा जो अंतहचेतन है जो सामुदाइक अंतहचेतन है जो भारती जो मानस है उस मानस में अध्या ही राम की नगरी है अब ये ठीक है कि आरेसेस ने कहा कि यहीं वो जगह है जहाँ पे या RSS ने नहीं कहा, किसी और ने कहा या कुछ और लोग मिलके कहें कि यही वो जगह एक्जेक्ली राम जो अब मिथकिये पुरूस है हमारे लिए क्योंकि उनका कोई अतिहासिक डेट हमें नहीं पता है और अगर भारती तुब बुले हिंदू जो है, उसको इतना पता है कि अयोध्या ही वो जगह है जहां पे रामचंजी का जन्म होगा था और उस जगह से उनका जुड़ाव है तो उसका एक भावनात्मक जुड़ाव है और वहां पे अगर मंदिर बनता है तो सबको साथ व्यापक हिंदूओं को अच्छा लगे लेकिन उसकी कीमत کیा है क्या हिंदू जन्मानस उसकी कीमत चुकाने के लिए तयार है अगर उसके लिए क्या व्यापक इस तरह पे दंगा होने की स्थिति आती है तो क्या आम हिंदू चाहेगा कि मंदिर बने ये सोचने की बात है क्योंकि हिंदू की जो परमपरिक छवी रही है वो सहिस्रों की छवी रही है हिंदू की छवी ऐसी रही है कि वो स्विकार की और acceptance की छवी रही है दूनिया के कहा जाता है कि जब यहूदियों को वहाँ पिसताय गया जहां मूल रूप से जहां के थे तो हिंदुस्तान में सरण लिये इसलाम जो सो कॉल गुलाम, वंसो, लोधी, वंसो, मुगल, वंसो इनके आने से पहले भारत में इसलाम आ चुका था पार्सियों को जब इरान से भगाया गया और जब नहीं रह सके तो भारत में आके सरण लिए तो दुनिया माना जाता है कि हमारा एक और दुनिया का भी विश्वास रहा है मेजार्टी तबके का कि भारत जो है तो विभिन तरह के लोगों की ना सरण गाह है उसको यहां पर सबको जगह मिलती है तो इस अब यह जो 4000 साल का जो विजडम है जो एक अंतरनीद विवेख है जो विवेख दिखाई नहीं देता है तो अब देखना है कि क्या और हमें लगता है कि जैसे पिछले बार जब सुप्रिम हाई कोड का फैसला आया था कि बराबर हिस्सों में तो उसमें कोई हिंसक प्रतिक्रिया नहीं हुई हाई कोड ने क्या का कि उस चीज को जमीन को तील हिस्सों में बाट दिया निर्मोही अखाड़ा को एक हिस्सा दे दिया एक रामलाला विराजमान को दे दिया तिसरा हिस्सा Muslim Personal Law Board को दे दिया कोई हिंसक प्रतिक्रिया नहीं लोग गये सुप्रीम कोड में हाँ लेकिन यहां एक राजनीतिक पार्टी है और दूसरे तरब भी राजनीतिक लोग हैं उनको भी उससे एक ही करण करते हैं उटों का और उससे फायदा होता बीजेपी को इदर फायदा होता लेकिन मुझे नहीं लगता है कि इस तने बड़े लेवल पे और हाँ बीजेपी के पास वो एजन्डा है बीजेपी चारी क्योंकि धुरूगी करण ही उसका एजन्डा है पिछले कुछ महीनों से चुब कहुए महाल बना और अभी जो महाल बना महिला सुरक्षा का कि महिला सुरक्षा बहुत-बड़ा मुद्धा है नारी पर बार अपकी बार मोधी सरकार जो इनका नारा था निर्भया के बाद और लोग सणकों पर उत्रे था उनको लगाते हैं कि हम सुरक्षा दे सकते हैं, बहु बेटियों को सुरक्षा दे सकते हैं, और हमारे सामनती समाज में तीसरी दुनिया के देश में, बहु बेटियों की सुरक्षा आदमियों को बहुत गहरे तक छूता है, तो उस मामले में कि एक उन्नाव में बेटी सुरक् क्या हिंदू है जिनके संगे नाइंसाफी हुई है या जिनके संगे अपराध हुई है तो मुझे लगता है कि ये काठ की हाणी जिसको कहते दोबारा नहीं चड़ेगी तो ये 2019 के चुनौन अस्धी का रहे हैं आप ऐसे रेर सारे नेता आपको असली मुद्दों से बढ़का के अलग अलग तरीके की बाते करेंगे जिससे उनका रागनीति की हिद सब सके तो जैसा रगनाच जी ने कहा कि आप 4000 साल उरानी विद्धुता लेकर इस वक्त यहाँ हैं तो उस विद्धुता का इस्तेमाल कीजिए जो नेता मुझ से बोल रहे हैं उनके पीछे की रागनीति को समझिए और अपना हिद्स आ लिए आप देख रहे थे लोकमतन्यूस इंदी मैं हूँ आदित दुवेदी देश और दुनिया की बागी सभी बड़ी खबरों के लिए पढ़ते रहे हैं लोकमतन्यूस डॉट इन धान्यवाद